नमस्कार दोस्तों, नगरपालिका आम निर्वाचन 2022 के अंतर्गत निर्वाचन व्यय लेखा अनुश्रवण के इस प्रशिक्षण कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अमरेश कुमार, वरीय कोषागार पदाधिकारी बांका। प्रशिक्षण का यह वीडियो निर्वाची पदाधिकारी, उनके सहयोगियों और अभ्यर्थियों की सुविधा के लिए बनाया गया है। प्रशिक्षण का यह वीडियो हमारे आदरणीय जिला पदाधिकारी बांका श्री अंशुल कुमार जी के नेतृत्व, मार्गदर्शन और प्रेरणा से बनाया गया है, जिसके लिए हम अपने जिला पदाधिकारी महोदय का आभार प्रकट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले यह जानते हैं कि निर्वाचन व्यय क्या होता है और निर्वाचन व्यय का अनुश्रवण क्या क्यों आवश्यक है, निर्वाचन आयोग का इस पर जोर क्यों होता है। चुनाव है, चुनाव में अभ्यर्थी लड़ते हैं और वह चुनाव में अभ्यर्थी जब लड़ते हैं तो उसके लिए उन्हें कुछ खर्च करना पड़ता है। लेकिन निर्वाचन आयोग का उद्देश्य है कि स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव हो। स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव के लिए यह आवश्यक होता है कि निर्वाचन पर धन बल और बाहुबल के प्रयोग को रोका जाए, उनके दुरुपयोग को रोका जाए। इस उद्देश्य से निर्वाचन आयोग एक ओर जहां व्यय की अधिकतम सीमा तय करता है, दूसरी ओर वह यह भी कहता है कि निर्वाचन के दौरान किस प्रकार के व्यय किए जा सकते हैं और किस प्रकार के व्यय नहीं किए जा सकते हैं। तो व्यय की अधिकतम सीमा, निर्वाचन व्यय के रखरखाव और इससे संबंधित उस लेखा को समर्पित आने आदि करने के संबंध में जो भी विषय वस्तु है वह इस प्रशिक्षण सामग्री के अंतर्गत है, आगे जिसे हम देखेंगे। निर्वाचन एक संवेदनशील विषय होता है, इसमें किसी भी त्रुटि की कोई गुंजाइश नहीं होती है, इसलिए इस प्रशिक्षण सामग्री का स्रोत बताना जरूरी है। और इस प्रशिक्षण सामग्री का स्रोत है सचिव राज्य निर्वाचन आयोग बिहार के पत्र संख्या 3233 दिनांक 19/8/2022। इस प्रशिक्षण वीडियो के दौरान अगर आपको कहीं पर कोई कंफ्यूजन होगा, कहीं किसी आंकड़े में आपको ऐसा लग रहा होगा कि इसमें आ, ऐसा है या नहीं है, तो आप इस आ, निर्वाचन आयोग के इस दिशा निर्देश का आ, सहारा लेंगे और यही हमारा डिस्क्लेमर है। आइए सबसे पहले जानते हैं कि वैधानिक प्रावधान क्या है। वैधानिक प्रावधान यानी नगरपालिका आम निर्वाचन 2022 के अंतर्गत जो निर्वाचन व्यय का जो रखरखाव होना है, इस संबंध में क्या प्रावधान है, तो इसके लिए दो नियम है। बिहार नगरपालिका अधिनियम 2007, इसकी धारा 14, चार सौ तिहत्तर तीन और चार सौ चौहत्तर, और दूसरा है बिहार नगरपालिका निर्वाचन नियमावली 2007, इसके नियम 100। सबसे पहले धारा 473 देखते हैं। आपको धारा अगर याद नहीं रहता है तो याद रखने की जरूरत नहीं है, इसकी बातों को समझना है। सर, इसमें सबसे पहली बात कही जाती है कि प्रत्येक अभ्यर्थी एक निश्चित अधिकतम सीमा तक ही व्यय कर सकता है, जो आगे हम देखेंगे कि इस निर्वाचन में व्यय की अधिकतम सीमा क्या है। दूसरा, ये जो निर्वाचन व्यय है, इसका जो रखरखाव है, इसको इसको जो लिखेंगे, इसको जो इसको जो लेखांकित करेंगे, वह निर्वाचन आयोग द्वारा दिए गए विहित प्रपत्र में ही करेंगे। उस प्रपत्र की भी जानकारी हम आगे वीडियो में देंगे। और इस प्रकार की लेखा निर्वाची पदाधिकारी के समक्ष दाखिल किया जाना होता है, जो निर्धारित सीमा होती है, वो भी हम आगे चर्चा करेंगे। ठीक है। दूसरा, ये दांडिक प्रावधान है, नियम धारा 474, इसके अंतर्गत कहा जाता है कि यदि निर्वाचन आयोग का यह समाधान हो जाता है, यानी निर्वाचन आयोग को लगता है कि किसी कैंडिडेट ने निर्धारित समय सीमा जो निर्वाचन परिणाम की घोषणा के 30 दिन होती है, उसके अंतर्गत विहित रीति से और अपेक्षित समय में अगर उसने निर्वाचन व्यय का लेखा समर्पित नहीं किया है और इस विलंब के लिए उसके पास कोई उचित कारण नहीं है, तो निर्वाचन आयोग जिला निर्वाचन पदाधिकारी के प्रतिवेदन के आधार पर ऐसे उम्मीदवार को तीन वर्ष के लिए चुनाव लड़ने से निर्भर कर सकता है, रोक सकता है। अब आते हैं निर्वाचन व्यय का रखरखाव करना कैसे करना है। यहाँ पर निर्वाची पदाधिकारी, अभ्यर्थी, निर्वाची पदाधिकारी सहयोग, सभी सहयोगी पदाधिकारी सभी ध्यान देंगे कि निर्वाचन व्यय में किस तारीख से किस तारीख का व्यय आता है। तो नाम निर्देशन यानी नॉमिनेशन की तारीख से लेकर के परिणाम की घोषणा तक, चुनाव परिणाम की घोषणा तक के बीच का अवधि और इस दोनों दिन सहित इसके बीच की जो के जो निर्वाचन व्यय है उसी को इसके अंतर्गत रखा जाता है। यानी जो ही आप नॉमिनेशन दाखिल करते हैं और नॉमिनेशन दाखिल करने के लिए नाजिर रसीद कटवाते हैं तो नाजिर रसीद से लेकर के ही आपका निर्वाचन व्यय आरंभ हो जाता है। फिर अगर नामांकन करने के लिए आप किसी वाहन का प्रयोग करते हैं, अपने समर्थकों के साथ चाय नाश्ता भोजन पानी करते हैं, तो उसका भी व्यय आपको निर्वाचन व्यय के अंतर्गत आ जाएगा। तो ध्यान देने की जरूरत है कि नॉमिनेशन की तारीख से निर्वाचन परिणाम की घोषणा तक ये दोनों ही दिन इसके अंतर्गत आता है। दूसरा, इसका रखरखाव कौन करेगा? इसका रखरखाव उम्मीदवार स्वयं कर सकते हैं या अपने एजेंट के माध्यम से करते हैं, लेकिन प्राय अधिकांशतः उम्मीदवार व्यस्त रहते हैं, इसलिए अपने किसी एजेंट को वो प्राधिकृत कर सकते हैं। तीसरा कि निर्वाचन से संबंधित जो व्यय है उसका रखरखाव अलग करना है, यानी आपका अपना व्यय, घरेलू व्यय, बच्चों का ट्यूशन फीस इत्यादि, उसका जो रखरखाव लेखा करते हैं आप अलग करेंगे और निर्वाचन से संबंधित व्यय का रखरखाव अलग से करना है। अलग से अगर आप निर्वाचन व्यय का रखरखाव नहीं करते हैं तो आईपीसी के तहत दंड के भी प्रावधान हैं, जो हम आगे देखेंगे। सबसे पहले आते हैं कि निर्वाचन व्यय की अधिकतम सीमा क्या है। निर्वाचन व्यय की अधिकतम सीमा जानने के पहले आप जान रहे हैं कि नगरपालिका आम निर्वाचन में तीन पदों के लिए चुनाव हो रहे हैं। पहला है पार्षद, दूसरा है उप मुख्य पार्षद और तीसरा है मुख्य पार्षद। तो पार्षद के लिए भी तीन श्रेणियां होंगी, एक नगर पंचायत, नगर परिषद और नगर निगम। तो आप देखिएगा कि नगर पंचायत के पार्षद के लिए व्यय की सीमा अधिकतम है बीस हजार रुपये, नगर परिषद के लिए चालीस हजार।
और अगर नगर निगम है तो नगर निगम में यहाँ पर आप देखिए कि नगर निगम में अगर उस वार्ड की आबादी चार हजार से दस हजार रुपये है तो पार्षद के लिए अधिकतम सीमा हुई साठ हजार रुपये। और अगर उसकी आबादी दस हजार एक से बीस हजार या उससे अधिक है तो उस, उस वार्ड में पार्षद के उम्मीदवार अस्सी हजार रुपये तक का व्यय कर सकते हैं। ठीक है, अब आते हैं उप मुख्य पार्षद और पार्षद का व्यय की अधिकतम सीमा। इस दोनों के लिए व्यय की अधिकतम सीमा एक समान है, यानी ये दोनों ही अधिकतम सीमा एक लिमिट तक खर्च कर सकते हैं। उसको देखते हैं इसमें क्या है, एक इसका एक मैथमेटिकल फार्मूला दिया गया है राज्य निर्वाचन आयोग का। इसमें यह कहा गया है कि आप जिस क्षेत्र से चुनाव लड़ रहे हैं, जिस नगर निकाय से चुनाव लड़ रहे हैं, उस नगर निकाय में जितने भी वार्ड हैं और उस वार्ड की जो अधिकतम सीमा है उस, उसको जोड़ दिया जाए और उसमें वार्ड की संख्या से गुना करके उसमें दो से भाग देने पर जो राशि आती है वही राशि हुई अधिकतम सीमा। जैसे बांका जिले में तीन जगह चुनाव हो रहे हैं, अमरपुर, बौसी और कटोरिया। तो अमरपुर में चौदह वार्ड हैं, तो चौदह वार्ड में तो यहाँ पर बीस हजार रुपये से उसको गुना कर दिए और उससे दो से भाग दे दिए तो इसका हो गया एक लाख चालीस हजार रुपये। उसी तरह से बौसी में इक्कीस हैं, इक्कीस को बीस हजार से गुना किए और दो से भाग दिए तो दो लाख दस हजार रुपया, यानी मुख्य पार्षद और उप मुख्य पार्षद की ये व्यय की अधिकतम सीमा हुई। अब मैं अभी जैसे चर्चा किया था कि अगर आप निर्वाचन उम्मीदवार के बारे में है कि उम्मीदवार अगर स्वसमय और उसी रीति से अपना निर्वाचन व्यय का लेखा प्रस्तुत नहीं करते हैं तो क्या परिणाम होगा। इसके लिए दो तरह के प्रावधान हैं। एक तो मैंने कहा कि तीन साल के उसको वारित किया जा सकता है। दूसरे आईपीसी की धारा एक सौ इकहत्तर एच के तहत इसमें दंड देने के भी प्रावधान हैं। अगर किसी उम्मीदवार ने निर्धारित अधिकतम सीमा से अधिक व्यय किया है तब, दूसरा अगर कोई उम्मीदवार निर्वाचन व्यय का अलग से और सही ब्यौरा नहीं रखा है तब, और या परिणाम घोषणा की तिथि के 30 दिनों के अंदर वह अपना लेखा अपने निर्वाची पदाधिकारी के पास समर्पित नहीं किया है, इन तीनों के कारण से उसको उसके उस पर दंड आरोपित किए जा सकते हैं आईपीसी की धारा के तहत। और ये तो आप जान रही रहे हैं कि उसको तीन वर्षों के लिए चुनाव लड़ने से वारित किया जा सकता है यदि वह इस विलंब का कोई युक्तियुक्त कारण या औचित्य नहीं बताता है। दूसरा, यह बहुत महत्वपूर्ण है, निर्वा-, अभ्यर्थी भी गौर कर लें और निर्वाची पदाधिकारी और निर्वाची पदाधिकारी के अंतर्गत काम करने वाले सहायक निर्वाचन पदाधिकारी भी, निर्वाची पदाधिकारी भी इस बात पर गौर कर लें कि उम्मीदवार जब आपके यहाँ नामांकन दाखिल करते हैं तो आपको अन्य प्रपत्रों के अलावे निर्वाचन व्यय से संबंधित कितने प्रपत्र देने हैं। तो यहाँ पर निर्वाचन व्यय से संबंधित आपको चार प्रपत्र देने हैं और इसके अलावा दो और कागजात देने हैं। सबसे पहला है प्रपत्र एक, जो सूचना का प्रपत्र है, वह एक पत्र की शैली में होता है। आपको सबसे पहले देना है प्रपत्र एक, जो सूचना का प्रपत्र है, उसमें इस प्रकार जो आज मैं प्रशिक्षण में आपको बता रहा हूं, इस प्रशिक्षण में बोले बताए जाने वाले सभी बातें उसमें लिखी हुई हैं। तो निर्वाचित एक तरह से निर्वाचित पदाधिकारी के द्वारा अभ्यर्थी को निर्वाचन व्यय दाखिल करने के बारे में जितनी भी प्रकार की सूचनाएं हैं उसका यह प्रपत्र होता है। दूसरा होता है प्रपत्र दो, वह निर्वाचन व्यय की लेखा की पंजी, यानी अभी बताया गया है जैसे आपको कि सभी उम्मीदवारों को अपने निर्वाचन व्यय का लेखा का संधारण एक अलग तरीके से करना है, अलग करना है, तो उसके लिए एक पंजी है और वो पंजी जो है इस प्रपत्र दो में ही, प्रपत्र दो में जो दिए गए हैं प्रारूप, उसी प्रारूप के अनुसार से उस पंजी होने चाहिए। तो और तीसरा है प्रपत्र चार, जो निर्वाचन व्यय से संबंधित सार विवरण है। आपने मैं जो पूरे चुनाव के दौरान जो व्यय किए हैं उस व्यय को क्लासिफाइड कर देना होता है कि परिवहन में कितने व्यय किए गए, सभा में कितने किए गए, उसके अलग अलग प्रपत्र हैं जिसकी हम चर्चा करेंगे। तो वो होता है प्रपत्र चार। और जब निर्वाचन परिणाम की घोषणा के 30 दिन बाद, अब 30 दिन बाद अधिकतम 30 दिन के बाद जब अभ्यर्थी अपना व्यय विवरण दाखिल करने आते हैं तो अपने व्यय विवरण दाखिल करने के साथ ही एक शपथ पत्र देंगे, अनिवार्य रूप से देंगे, और उस शपथ पत्र का प्रारूप भी है प्रपत्र पाँच। तो निर्वाची पदाधिकारी के द्वारा प्रपत्र एक दिया गया, सूचना का प्रपत्र, प्रपत्र दो दिया गया, निर्वाचन व्यय पंजी, प्रपत्र चार दिया गया, निर्वाचन व्यय से संबंधित सार विवरण, और प्रपत्र पाँच दिया गया, शपथ का प्रारूप। अगला दो भी बहुत महत्वपूर्ण है। निर्वाचन में उम्मीदवार जो व्यय करते हैं तो वह व्यय जो है उस व्यय को एक निर्धारित दर पर ही कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि उम्मीदवार जो प्रचलित दर है, जो मानक दर है बाजार में, चाय जैसे मान लीजिए चाय, चाय की आजकल दर अमूमन सभी जगह दस रुपये हो गई है, तो उम्मीदवार अपने व्यय में हो सकता है कि वो पाँच रुपया दिखाएं, वो कहें कि हमारे जान पहचान का दुकानदार था इसलिए पाँच रुपये में ही दिया। तो चाय, समोसा, नाश्ता, टेंट, वाहन, इन सब का जो दर होता है उसका एक मानक दर होता है, जो मानक दर तय करते हैं जिला निर्वाचन पदाधिकारी। तो जिला निर्वाचन पदाधिकारी द्वारा निर्धारित किए गए मानक दर की सूची भी नामांकन के समय भी निर्वाची पदाधिकारी के द्वारा उम्मीदवार को दे देना है, ताकि उम्मीदवार अपने बेलेखा पंजी में इसी दर से वो अंकित करेंगे। जैसे कोई उम्मीदवार अपने किसी रिश्तेदार की गाड़ी ले आता है और उसका उपयोग करता है, उसकी अनुमति लेके करता है, उस गाड़ी का उसको भाड़ा भाड़ा किराया नहीं देना होता है, लेकिन उसको निर्वाचन व्यय पंजी में जो निर्धारित मानक दर है उसके आधार पर ही उसको दर वहां लिखना ही होगा। और दूसरी बात कि यह भी प्रावधान है कि हर पांचवें दिन के बाद छठे दिन उम्मीदवार के लेखा पंजी की जांच होनी है, नाम निर्देशन की तारीख से लेकर के परिणाम की घोषणा तक के बीच में। तो वो कब कब निर्वाच उम्मीदवार आएंगे निर्वाचन जांच के लिए, अपने लेखा के जांच के लिए, इसका भी एक कार्यक्रम निर्वाची पदाधिकारी के द्वारा उसी समय उम्मीदवार को दे देना है। ठीक है। और क्रमांक एक से चार तक यानी प्रपत्र एक, प्रपत्र दो, प्रपत्र चार और प्रपत्र पाँच जो उम्मीदवार को दिया जाता है, उसकी पावती भी प्राप्त कर लेनी है प्रपत्र तीन में, बाकी दोनों की भी पावती प्राप्त करना है निर्वाची पदाधिकारी को। हाँ, अब आते हैं, सबसे पहले देखते हैं प्रपत्र एक। प्रपत्र एक सूचना का प्रपत्र होता है। सूचना के प्रपत्र में अभी जैसे मैंने बताया कि इसमें निर्वाचन व्यय लेखा के संधारण, उसके नियम, उसके प्रपत्र इत्यादि की विस्तृत जानकारी दी जाती है। निर्वाची पदाधिकारी के माध्यम से अभ्यर्थी को नामांकन के समय ही दिया जाता है, ताकि बाद में अभ्यर्थी इस बात से इनकार न कर सकें कि हमें इस नियम की जानकारी नहीं थी। और इसके ही अनु तीन अनुलग्नक होते हैं, वह अनुलग्नक प्रपत्र दो, प्रपत्र चार और प्रपत्र पाँच, जो अभी हमने चर्चा किया था। प्रपत्र दो पंजी है, प्रपत्र चार सार विवरण है और प्रपत्र पाँच शपथ का प्रारूप है। निर्वाचन व्यय की जो लेखा पंजी है, जो प्रपत्र दो है, उस पंजी में सबसे पहली बात कि निर्वाची पदाधिकारी उसको पंजी के रूप में देंगे। पंजी का प्रत्येक पेज पर पेज नंबर अंकित कर देंगे, अपने स्टाफ से करवा देंगे और उसके मुख्य पृष्ठ पर यह प्रमाण पत्र भी अंकित करेंगे कि प्रमाणित किया जाता है कि इस पंजी में इतने पन्ने हैं। उम्मीदवार इसी पंजी में अपने निर्वाचन व्यय का संधारण करेंगे, किसी दूसरे में नहीं करेंगे। दूसरी बात, उम्मीदवार इसमें अपने प्रतिदिन अपने निर्वाचन व्यय को अंकित करेंगे। ऐसा नहीं कि एक सप्ताह बैठ गए और कुछ याद करके जो याद आया लिखे और जो याद नहीं आया वो नहीं लिखे, नहीं, अपने दिन प्रतिदिन का व्यय उनमें अंकित करना है। निर्वाची पदाधिकारी किसी भी समय इस पंजी की मांग करके उसकी जांच करेंगे और अगर उसमें दिन प्रतिदिन की प्रविष्टि नहीं हुई है तो जो भी आवश्यक वैधानिक कार्रवाई है वो कर सकते हैं। तीसरी बात, इस पंजी की जांच जिला निर्वाचन पदाधिकारी आरओ एआरओ के द्वारा समय समय पर की जानी है। पंजी में जितनी भी इंफॉर्मेशन हम लिखते हैं, उस इंफॉर्मेशन में जैसे हम लिखते हैं कि चाय में इतना रुपया, टेंट में इतना रुपया, तो केवल विवरण लिख देने से नहीं होता है। निर्वाचन में जितने भी व्यय किए जाते हैं उसके विरुद्ध उनको बिल या वाउचर लेना है और उस बिल और वाउचर को क्रमानुसार दिनांक के साथ उसको एक फोल्डर में रखना है। यानी हर पंजी के साथ एक फोल्डर होगा, पंजी में जिस व्यय का विवरण होगा उससे संबंधित अभिस्रव उसके साथ होगा। कुछ अभिस्रव ऐसे हो सकते हैं, कुछ ऐसे अपवाद दिए गए हैं, जैसे ट्रेन का टिकट है, डाक का टिकट है। अगर इसके बारे में आपको वाउचर उपलब्ध नहीं है तो आप एक प्रमाण अंकित कर करके, इसका कारण अंकित कर करके आगे बढ़ सकते हैं उम्मीदवार। लेकिन अधिकांश मामले में उनको अपने वाउचर रखना है, वाउचर को क्रम से सजाना है, वाउचर नंबर एक दिनांक कितना, वाउचर नंबर दो दिनांक कितना, इस तरीके से उसको रखना है।
अब आते हैं भी सार विवरण जो आपको जमा करना है, उम्मीदवारों द्वारा जमा करना है, उसके चार भाग होते हैं। पहला भाग परिचयात्मक होता है, जिसमें अभ्यर्थी का नाम, पता, किस पद से लड़ रहे हैं, किस वार्ड से लड़ रहे हैं, उनके नामांकन की क्या तिथि है और उनके परिणाम की घोषणा की क्या तिथि है, यह होता है। भाग दो में निर्वाचन से संबंधित जितने भी व्यय किए गए हैं उसका सारांश होता है। भाग तीन में जो वाहन प्रयुक्त किए गए वाहन और उस पर जो व्यय किया गया है उसका विवरण देना होता है। और भाग चार में अगर सार्वजनिक सभा, जुलूस, बैठक इत्यादि का आयोजन किया गया तो वो देना होता है। ऐसा क्यों किया गया? ऐसा इसलिए किया गया है कि बाद में यह एनालिसिस किया जाता है कि उम्मीदवारों के द्वारा अपने निर्वाचन में किस किस प्रकार के व्यय किए गए हैं, सभा पर ज़्यादा कर दिए गए हैं कि वाहन पर ज़्यादा व्यय कर दिए गए हैं, इस बात का बाद में एक विस्तृत डेटा बनाया जाता है। अब आते हैं शपथ का प्रारूप। शपथ का प्रारूप आपको निर्वाची पदाधिकारी के द्वारा यानी अभ्यर्थी को निर्वाची पदाधिकारी द्वारा दे दिए दे दिए जाएंगे। इस शपथ में को यूं ही भर करके नहीं देना है। यह शपथ या तो प्रथम श्रेणी दंडाधिकारी के पास, या तो ओथ कमिश्नर के पास, और या नहीं तो नोटरी पब्लिक के पास ही शपथ कर करके जमा किया जाना है। अभी मैंने कहा था कि अनुमोदित दर, जिला निर्वाचन पदाधिकारी उस जिले में प्रचलित दर का एक कमेटी बना करके एक दर अनुमोदित करते हैं, जिसको अनुमोदित मानक दर कहते हैं। इस मानक दर की सूची अभ्यर्थी को उपलब्ध करा देना है, नाम उनके नॉमिनेशन के समय ही, और अभ्यर्थी द्वारा जो किए जाने वाले व्यय में जो दर अंकित करेंगे वो यही व्यय करेंगे। नहीं तो ऐसा देखा जाता है कि कई बार उम्मीदवार अपने व्यय को कम करके या कम दर पर दिखाते हैं, जो नियमानुसार उचित नहीं है। निर्वाची पदाधिकारी इस दर को बहुत पहले ही प्रकाशित करवा देंगे ताकि उम्मीदवारों को इसकी जानकारी रहे। सर, उम्मीद ना चुनाव का व्यय, निर्वाचन व्यय की शुरुआत नॉमिनेशन फीस से होती है। सबसे पहले नॉमिनेशन फीस किया जाता है, उसके लिए नाजी रसीद कटाए जाते हैं, तो उसकी भी जानकारी जरूरी है। नॉमिनेशन फी इस प्रकार से है। अगर पार्षद का चुनाव लड़ रहे हैं और अनारक्षित कोटि के हैं तो चार सौ रुपये, और आरक्षित कोटि के अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़े वर्ग और महिला के लिए दो सौ रुपये। उप मुख्य पार्षद के लिए आठ सौ रुपये और चार सौ रुपये, और माफ कीजिएगा यहां गलत हो गए, मुख्य पार्षद के लिए आठ सौ रुपये और चार सौ रुपये। पार्षद के लिए अनारक्षित चार सौ, आरक्षित दो सौ, उप मुख्य पार्षद के लिए आठ सौ और चार सौ। और मैंने जैसे बताया था कि उप मुख्य पार्षद और पार्षद दोनों के व्यय की सीमा भी उतनी ही है और उसके नाम नॉमिनेशन का फी भी जो है वह भी उतना ही है।
ये था नगर पंचायत के लिए, गौर किया जाए, ये था नगर पंचायत के लिए। अगर नगर परिषद के लिए आते हैं तो यह राशि हो जाती है पार्षद के लिए एक हज़ार और आरक्षित कोटि के लिए पाँच सौ, उप मुख्य पार्षद और पार्षद के लिए और मुख्य पार्षद के लिए दो हज़ार और एक हज़ार। और अगर नगर निगम है तो पार्षद के लिए दो हज़ार रुपये, एक हज़ार रुपये, उप मुख्य पार्षद के लिए चार हज़ार रुपये और दो हज़ार रुपये। इस संदर्भ में आपको कोई आशंका होगी तो आप निर्वाची पदाधिकारी से संपर्क करके ही नाजी रसीद कटवाएंगे। प्रशिक्षण कार्यक्रम जो ये मैं वीडियो बना रहा हूं, ये दिए गए ये दिए गए निर्वाचन आयोग द्वारा दिए गए दिशा निर्देश के आलोक में ही बनाए जा रहे हैं बनाए जा रहे हैं कि इसमें एक प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित करने का प्रावधान है। और ये प्रशिक्षण कार्यक्रम कौन आयोजित करेंगे तो जिला निर्वाचन पदाधिकारी नगर पालिका आयोजित करेंगे, जिनके निर्देशन में यह प्रशिक्षण का वीडियो बनाया जा रहा है। इसमें किसको किनको प्रशिक्षण देना है तो मैं बार बार नाम ले रहा हूं, निर्वाची पदाधिकारी, उनके निर्वाचन व्यय कोषांग में प्रतिनियुक्त पदाधिकारी और कर्मी, सहायक निर्वाची पदाधिकारी, अभ्यर्थी और उनके प्राधिकृत एजेंट। इसलिए इस वीडियो से इन्हीं लोगों को ज़्यादा लाभ उठाना है। इसमें स्वाभाविक है कि इस निर्वाचन व्यय के संबंध में विस्तृत जानकारी दी जानी है जो मैं दे रहा हूं, और इसमें निर्वाचन व्यय संधारित करने के संबंध में भी जानकारी दी जानी है। ऐसा नहीं है कि आपको पंजी दे दी गई और पंजी देने के बाद अभ्यर्थी चुनाव समाप्त हो गया, उसके बाद आराम से उसको भर करके ला रहे हैं। नहीं, निर्वाचन व्यय पंजी की जांच हर पांचवें दिन के पश्चात यानी अगले दिन किया जाना है, यानी बीच में पांच दिन का गैप होगा और उसके बाद वो अपनी पंजी जांच करने के लिए निर्वाची पदाधिकारी के पास आएंगे। तो निर्वाची पदाधिकारी स्वयं इतनी पंजियों की जांच नहीं कर सकते हैं, इसलिए निर्वाची पदाधिकारी के लिए निर्देश है कि वह अपने किसी सहायक निर्वाची पदाधिकारी के अधीन एक निर्वाचन व्यय लेखा कोषांग बनाएंगे और इस कोषांग के द्वारा एक कार्यक्रम बनाया जाएगा लेखा पंजी की जांच के लिए, और यह हर पांचवें दिन के दूसरे दिन होगा। तो हर कैंडिडेट अलग अलग दिन को नाम निर्देशित करते हैं, तो जिस दिन नाम निर्देशित करेंगे उससे पाँच दिन का गैप दे करके उनको अगले दिन बुला लेना है। इस प्रकार से कार्यक्रम निर्धारित किया जाएगा कि हर एक दिन कोई न कोई अभ्यर्थी आते रहे। चूंकि पदों की संख्या अधिक है, तीन पदों पर चुनाव हो रहे हैं, उम्मीदवारों की संख्या अधिक होगी, इसलिए निर्वाची पदाधिकारी के अधीन एक निर्वाचन व्यय लेखा कोषांग का गठन का निर्देश है। इसमें एक बात जो छूट गई है कि जब उम्मीदवार अपने लेखा पंजी की जांच करने के लिए आएंगे हर पांचवें दिन के बाद, तो जब उसकी लेखा पंजी जांच कर ली जाएगी तो उसके बाद इस कोषांग के द्वारा इसकी दो छाया प्रति करानी है। एक छाया प्रति निर्वाची पदाधिकारी के आ, नोटिस बोर्ड पर लगा देना है और दूसरा ऑफिस में सुरक्षित रख लेना है, जो बाद में निर्वाचन जिला निर्वाचन पदाधिकारी को भेजा जाना है।
ये मैंने बता दिया अभी आपको कि सहायक निर्वाचन पदाधिकारी के अधीन वो इस प्रकार के कोषांग का गठन होगा, निर्वाचन व्यय लेखा कोषांग। अब ये होता है कि निर्वाचन व्यय लेखा कोषांग में जो पदाधिकारी और कर्मी प्रतिनियुक्त हैं वो किस प्रकार से लेखा की जांच करेंगे। सबसे पहले उनको अभ्यर्थीवार संचिका का संधारण करना है, यानी जितने अभ्यर्थी चुनाव लड़ रहे हैं, जितने अभ्यर्थी चुनाव लड़ रहे हैं उन सब की एक वो संचिका खोल लेंगे और निर्वाची पदाधिकारी के द्वारा उनको सभा या वाहन इत्यादि की जो भी अनुमति दी जाती है उसको इस संचिका में संधारित कर लेंगे। और जब उनके पास निर्वाचन व्यय अभिलेख आएगा तो उस अभिलेखों की जांच पंजी में अंकित व्यय से उसका मिलान करते हुए और विस्तृत तरीके से करेंगे। और जब मैंने बताया अभी कि जब जांच पूरी हो जाएगी तो इसकी दो प्रतियों में छाया प्रति करा लेंगे, एक निर्वाची पदाधिकारी के नोटिस बोर्ड पर लगाएंगे और दूसरी प्रति संचिका में सुरक्षित रख लेंगे ताकि आगे में यह काम आए। और जब चुनाव समाप्त हो जाएगा तो यह जो है जिला निर्वाचन पदाधिकारी को भेज दिया जाना है। हर एक चुनाव में प्रेक्षक महोदय भी होते हैं, इसलिए इस चुनाव में भी प्रेक्षक महोदय होंगे और प्रेक्षक महोदय के द्वारा भी इस व्यय के आकलन का प्रावधान है और वो इस पूरे प्रक्रिया से स्वतंत्र रूप से अपने स्तर से भी निर्वाचन व्यय का आकलन करेंगे और उसका सामान्य प्रतिवेदन जो आयोग को भेजते हैं उसमें इस व्यय की चर्चा करेंगे। अब आया कि निर्वाचन व्यय की विवरणी दाखिल करना, तो हमने कहा, आपको अभी बताया था कि जो ही चुनाव परिणाम की घोषणा होगी उसके अधिकतम 30 दिनों के अंतर प्रत्येक उम्मीदवार को निर्वाची पदाधिकारी के पास अपना प्रपत्र दो में जो पंजी संधारित करते हैं वो, उसके साथ जो अभिलेख है वह अभिलेख और प्रपत्र चार में सार विवरण और प्रपत्र पाँच में शपथ, इसके साथ अपना व्यय विवरण दाखिल करेंगे। जब व्यय विवरण अपना दाखिल करेंगे तो निर्वाची पदाधिकारी के कार्यालय के द्वारा प्रपत्र छः में उनको प्राप्ति दी जाएगी। निर्वाचन एक संवेदनशील विषय है, इसलिए जब भी कागजात का लेन देन होगा तो उसकी प्राप्ति जरूर प्राप्त कर ली जाएगी। दोनों ही स्तरों पर निर्वाची पदाधिकारी का कार्यालय भी प्राप्त कर लेगा और अभ्यर्थी भी उसको प्राप्त कर लेंगे। ज्यों ही अभ्यर्थी अपना व्यय पंजी जमा करने आएंगे तो केवल व्यय पंजी जमा नहीं करेंगे, उसके साथ वो सारे वाउचर्स को लगाएंगे जो वो संधारित किए हुए हैं। दूसरा, वो प्रपत्र चार में सार विवरण जमा करेंगे, प्रपत्र पाँच में शपथ पत्र देंगे और जमा करने की प्राप्ति प्रपत्र छः में ले लेंगे। आरओ के द्वारा इस समर्पित लेखा की जांच की जानी है। जब जांच की जाएगी तो जांच करने के दौरान पदवार वो इसकी जांच कर करके पदवार एक प्रतिवेदन तैयार करेंगे जिसमें यह अंकित होगा कि लेखा जमा करने की तिथि, अभ्यर्थी का नाम, समय और स्थान जहां लेखा का निरीक्षण किया जा सकता है। इसको ऐसे समझिए कि केवल व्यय पंजी संधारित करने से कुछ नहीं होना है। व्यय पंजी संधारित करने का उद्देश्य क्या है? व्यय पंजी संधारित करने का उद्देश्य है व्यय पर नियंत्रण। व्यय पर वास्तव में नियंत्रण हुआ कि नहीं हुआ, इसको आम जन कैसे देखेंगे? इसलिए प्रावधान है कि जो ही व्यय पंजी जमा कर दी गई तो निर्वाची पदाधिकारी अपने नोटिस बोर्ड पर यह सूचना अंकित करेंगे कि फला उम्मीदवार ने फला तारीख को अपना निर्वाचन व्यय लेखा पंजी जमा कर दिया है। अगर किसी आम जनता को इस पंजी की जांच करना है तो दिनांक इस तारीख को और इतने बजे आकर के दस रुपये के शुल्क जमा करके इस पंजी की जांच कर सकते हैं। और कोई आमजन आते हैं पंजी की जांच करने के दौरान उनको लगता है कि इस पंजी की कुछ पृष्ठ की वो छाया प्रति प्राप्त कर लें, तो वो दो रुपये प्रति पेज की दर से राशि जमा करके पंजी के उस पेज की अभिप्रमाणित छाया प्रति प्राप्त कर सकते हैं। अगर कोई उम्मीदवार निर्धारित तीस दिनों के अंदर अपना प्रपत्र जमा नहीं करता है, दूसरा जो रीति है जिस प्रकार से जमा करना चाहिए था उस प्रकार से जमा नहीं करता है, तो निर्वाची पदाधिकारी द्वारा ऐसे उम्मीदवारों के विरुद्ध निबंधित डाक के माध्यम से कारण बताओ नोटिस जारी किया जाएगा, जिसका जवाब उनको देना है। अगर वो जवाब नहीं देते हैं और 30 दिन बीत जाता है और 30 दिन तक अनडिलीवर्ड, एक महीने सीमा है अनडिलीवर्ड, जानते हैं कि जब हम रजिस्ट्री भेजते हैं अगर किसी को प्राप्त नहीं होता है तो वो वापस आता है। अगर वो वापस नहीं आता है तो निर्वाची पदाधिकारी यह मान लेंगे कि अब इस विषय में आपको कुछ नहीं कहना है, उस उम्मीदवार को जो फॉल्टी उम्मीदवार है कि नहीं कहना है, और उसके बाद इस पर वो आगे का निर्णय लेने के लिए नियमानुसार स्वतंत्र हैं। जब सभी अभ्यर्थी के द्वारा निर्वाचन व्यय पंजी अपना जमा कर दिया गया, उसकी जांच हो गई, तो जांच करने के बाद उसका एक विस्तृत प्रतिवेदन तैयार किया जाता है, जिसको कहते हैं विस्तृत प्रतिवेदन तैयार किया जाता है। और इस प्रतिवेदन को निर्वाची पदाधिकारी के द्वारा निर्वाचन निर्वाचन की परिणाम की घोषणा के 75 दिनों के अंदर जिला निर्वाचन पदाधिकारी को भेज देना होता है। अभ्यर्थी से प्राप्त पंजी हुआ, प्रपत्र चार में सार विवरणी हुआ, शपथ पत्र प्राप्त हुआ, इन सभी को आधार पर एक जांच निर्वाची पदाधिकारी के जो वहां पर कोषांग है उसकी विस्तृत जांच करके उसका एक सार बनाएंगे और ये सार 75 दिनों के अंदर जिला निर्वाचन पदाधिकारी को भेज देना है। निर्वाचन जिला निर्वाचन पदाधिकारी के कार्यालय के स्तर पर भी इसकी समीक्षा की जानी है और समीक्षा के उपरांत ये प्रतिवेदन चुनाव परिणाम की घोषणा के 90 दिनों के अंतर्गत निर्वाची पदाधिकारी के द्वारा राज्य निर्वाचन आयोग को अपने मंतव्य के साथ भेज देना है, यह प्रावधान है। और अभी जैसे पहले बार बार चर्चा हुई है कि नगर बिहार नगर पालिका अधिनियम 2007 की धारा 474 में यह प्रावधान है कि अगर आप अपेक्षित रीति और अपेक्षित समय से उम्मीदवार अगर ये पंजी जमा नहीं करते हैं और उसका कोई युक्त युक्त कारण या औचित्य नहीं बताते हैं तो उन्हें राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा जिला निर्वाचन पदाधिकारी के या निर्वाची पदाधिकारी के प्रतिवेदन के आधार पर तीन साल के लिए चुनाव लड़ने से रोका जा सकता है। तो ये थे निर्वाचन व्यय लेखा कोषांग और निर्वाचन व्यय लेखा के संधारण पर प्रशिक्षण की सामग्री। आशा है कि इससे सभी उम्मीदवार, निर्वाची पदाधिकारी और इस काम में लगे हुए लोग और आमजन भी लाभान्वित होंगे। इजाज़त दीजिए, नमस्कार।